Okay so hello everyone, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करते हैं वीडियो को एंड एक अपडेट वीडियो होने वाला है, बट यहाँ पे हम एक फ्रेश अपॉर्चुनिटी के ऊपर भी डेफिनेटली बात करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना, आपका डेफिनेटली यहाँ पे कुछ ना कुछ फायदा होने वाला है। एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है, रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो। सेकंड चैनल है, इसको भी जा करके चेक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको यहाँ पे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो, कौन से कैसे वीडियोस आ रहे हैं सब कुछ यहाँ पे अपडेट होता रहता है, कौन से स्टॉक्स कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, सब कुछ यहाँ पे आपको पता लगता रहता है। इसके साथ यहाँ पे इस, इसका जो लिंक है वो आपको चैनल के अबाउट में मिल जाएगा, या फिर आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी चेक कर सकते हो। हम बात करने वाले हैं IREDA के बारे में। पहले भी हमने इसके ऊपर काफ़ी बात की है, ठीक है, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने इसके ऊपर यहाँ पे अराउंड टू वीक्स पहले यहाँ पे वीडियो बनाया था एंड इसके भी पहले और भी बहुत वीडियोस बनाए हैं, तो आज हम फिर इसके ऊपर बात करने वाले हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे स्टॉक में क्या हुआ था, आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टॉक नॉर्मल चल रहा था, बहुत अच्छा चल रहा था। उसके बाद यहाँ पे हमें एक सपोर्ट देखने मिला, ठीक है। आप सपोर्ट रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई कर रहे हैं अभी, अभी हम क्या कर रहे हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई। यहाँ पे ये क्या था, यहाँ पे अगर आप देखोगे थोड़ा सा यहाँ पे रेजिस्टेंस था क्योंकि एक रेड कैंडल बना था, ठीक है, लेकिन उतना कुछ हमें समझ में आया नहीं। लेकिन यही यहाँ पे जो है हमें सपोर्ट के जैसा देखने मिला, क्योंकि जो लोअर सर्किट था वो यहाँ पे अपर सर्किट में चेंज हुआ, तो यहाँ पे हमें एक सपोर्ट देखने मिला। फिर ऊपर गया तो यहाँ पे हमें एक रेजिस्टेंस देखने मिला और सेम रेजिस्टेंस हमें यहाँ भी देखने मिला था। यहाँ पे कैसे, तो यहाँ पे एक रेड कैंडल हमें देखने मिला, उसके बाद ग्रीन कैंडल में से ब्रेक किया, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमें थोड़ा सा रेजिस्टेंस देखने मिला था, फिर यहाँ पे हमें रेजिस्टेंस देखने मिला, फिर हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने मिला और उसके बाद हमें यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने मिला। और अगर आप काउंट करोगे तो यहाँ पे भी हमें थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस देखने मिला था। बट हाँ, ओवरऑल अगर मैं एक जोन बनाऊँ तो इस जोन में हम कह सकते हैं this is a resistance. And इस जोन को, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या हुआ, एक सपोर्ट, सपोर्ट फिर क्या बना रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस फिर क्या बना सपोर्ट, सपोर्ट फिर क्या बना सपोर्ट, फिर सपोर्ट। तो यहाँ पे जो है ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग, एंड ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का लेवल है। ओके, सो हमने आइडेंटिफाई कर लिया है इन दोनों लेवल्स को। अब अगर आप स्टॉक को देखोगे, स्टॉक कहाँ मौजूद है, स्टॉक एक सपोर्ट के पास मौजूद है एंड डेली बार बार ये इतने वॉलेटाइल मार्केट में भी सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। एंड रेड कैंडल हमें ड्यूरिंग द डे तो बहुत बड़ी रेड कैंडल बना रहा है, लेकिन उसके बाद ये पूरा रेड कैंडल रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। अगर आप देखोगे तो देखो कल क्या हुआ था, आप देखो कल यहाँ पे क्या हुआ था, कल ये स्टॉक नीचे आया यहाँ तक, लेकिन फिर वापस से यहाँ तक नीचे आया, फिर वापस से ऊपर चला गया। आज भी क्या हुआ, स्टॉक यहाँ तक नीचे आया लेकिन वापस से फिर ऊपर चला गया, ठीक है। तो बार बार स्टॉक जो है हमें रिकवर होता हुआ दिख रहा है, which is a very good thing, ठीक है। लेकिन अभी भी मैं कहूँगा यहाँ पे आप अगर देखो, अगर आप दो देखो दो तरह के इन्वेस्टर्स होते हैं, ठीक है, मैंने हमेशा आपको बोला हुआ है, first one is risky, second one is बिल्कुल मॉडरेट रिस्क, ठीक है। और अगर आप चाहते हो, अगर आप सोचते हो खुद को कि नहीं मैं रिस्की हूँ, तो देन यहाँ पे एक बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी मुझे लगती है। एंड अगर आप सोचते हो कि नहीं मैं रिस्की नहीं हूँ, मैं थोड़ा सा कंजर्वेटिव एंड आप कह सकते हो थोड़ा सा रिस्क एपेटाइट मेरा कम है, तो उस केस में मैं यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल का वेट करूंगा इन केस अगर मैं कम रिस्क लेता हूं तो, एंड अगर मैं ज़्यादा रिस्क लेता हूं तो मैं डेफिनेटली यहाँ पे एंटर करूंगा, ठीक है। अब देखो कोई यहाँ पे रिकमेंडेशन वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे सिंपल लॉजिक ये है, फॉर रिस्क टेकर्स मेरा लॉजिक ये है कि यहाँ पे बार बार जब बाइंग अपॉर्चुनिटी आ रही है तो डेफिनेटली यहाँ पे सपोर्ट तो दिख रहा है हमें, ठीक है। लेकिन जब तक यहाँ पे ग्रीन क्लोजिंग नहीं हो रही इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे बायर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। रेड क्लोजिंग हो रही है इसका मतलब यस सपोर्ट आ रहा है बट सेलर्स अभी भी स्ट्रांग है, तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत और हमें गिरावट देखने मिले। इसीलिए मैंने जो है रिस्की के लिए भी बताया क्या करना है एंड नॉन रिस्क टेकर्स के लिए भी बताया मैंने क्या करना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर मैं स्टॉप लॉस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे पर्सनली मैंने इसे लॉन्ग टर्म व्यू के पर्सपेक्टिव से आ, रखा हुआ है, ठीक है। पर्सनली मेरे पास जो है देखो कोई रिकमेंडेशन अगेन नहीं है, लेकिन मेरे पास जो पर्सनली है वो मैंने लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से रखा हुआ है। बाकी अगर आप स्टॉप लॉस रखना चाहो तो इसके नीचे का स्टॉप लॉस आप रख सकते हो, ठीक है। इस लो के नीचे का मतलब अगर ये जस्ट अ सेकेंड, अगर मेरी एंट्री यहाँ पे होती है तो मैं इस लो के नीचे लगभग छः परसेंट का स्टॉप लॉस रहेगा मेरा, ठीक है। इस लो के नीचे मैं स्टॉप लॉस रखूँगा और लगभग छः परसेंट का स्टॉप लॉस रहेगा डेली क्लोजिंग बेसिस के ऊपर। एंड अगर मैं टारगेट के बारे में बात करूँ, first target is seventeen eighteen percent, ठीक है, स्विंग के ऊपर। Second target is all time high, ठीक है, कुछ इस जगह पे। Second target which is around thirty one thirty two percent. And long term के लिए मैंने आपको बता दिया कि आप कहीं तक भी ट्रेल कर सकते हो। इनफैक्ट पोजिशनल के लिए भी आप इसके ऊपर भी ट्रेल कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो, ठीक है। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ऊपर करके आप प्रॉफिट को भी ट्रेल कर सकते हो। तो बस यही था वीडियो में। एंड अब एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना, ठीक है। तो आपको पता होगा, जैसे मैं एक बार थोड़ा सा बता दूं कि हमारी पहली एंट्री पॉइंट यहाँ पे थी, ठीक है। दूसरी एंट्री पॉइंट हमारी कुछ इस जगह पे थी, जैसे मैंने आपको अराउंड टू वीक्स थ्री वीक्स पहले डिस्कस करके बताया था, कुछ इस जगह पे थी, ठीक है। एंड उसके बाद हमारा तीसरा एंट्री पॉइंट भी कुछ इस जग, इसी जगह पे होने वाला है, सेम सपोर्ट पे सेम लॉजिक के साथ। तो अब एंड करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सपोर्ट ज़रूर से कर देना, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। और रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, इस बात का भी आप खास तौर पे ध्यान रख सकते हो। और मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.